नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Class-12th का Exercise-10A का क्वेश्चन नंबर 19 से करने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर 18 तक देख लेते थे। यदि आप लोग नहीं देखे हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि पहले उस वीडियो को जाकर देखें, तभी एक्सरसाइज आप लोगों को अच्छा से समझ में आएगा। इसमें कह रहा है 19 नंबर में कह रहा है कि क्यूब रूट में दिया गया है हम लोगों को साइन टू एक्स, ओके। इसका कह रहा है हम लोगों को डिफ्रेंशिएट कीजिए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो दोस्तों देखिए, इसको सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि रेडिकल्स इसको हम लोग यहाँ से हटाएँगे। इसको हम लोग क्या ऐसे लिख सकते हैं बताइए, ये हो जाएगा sine two x whole to the power कितना, वन अपॉन थ्री, ओके। यहाँ से इस रेडिकल्स के साइन को हम लोग क्या किया, हटा दिए। तो यहाँ से हटेगा तो क्या हो जाएगा, पावर में आ जाएगा। अब यहाँ हम लेट करेंगे कि let y equal to sine two x whole to the power one upon three, okay. इसके बाद अब हम लिखेंगे differentiating both side with respect to x, we get, ये हम लोगों को हो जाएगा d upon d x of ये y equal to d upon d x of ये टर्म यानी कि sine two x whole to the power one upon three, okay. आगे देखिए, तो ये हो जाएगा नेक्स्ट स्टेप में d y upon d x equal to, अब देखिए यहाँ पे पावर है, यहाँ पे ये समझिए कि पूरा क्या है, एक्स है, तो x to the power n, तो d y d x of x to the power n क्या होता है बताइए, d y d x of x to the power n equal to होता है n x ray to the power n minus one, okay. तो ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री, सबसे पहले पावर का होगा वन अपॉन थ्री, एक्स के जगह पे है sine two x to the power n minus one into, अब किसका होगा, जिस पे पावर था यानी कि साइन टू एक्स का होगा डेरिवेटिव्स, यानी कि साइन टू एक्स, ओके। आगे देखिए, तो ये हो जाएगा d y by d x equal to one upon three, ये हो जाएगा साइन टू एक्स, इसको एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस थ्री, कितना हो जाएगा माइनस टू अपॉन में थ्री हो जाएगा। यहाँ पे इसका एलसीएम ले रहे हैं तो one minus three upon three कितना, माइनस टू अपॉन थ्री हो जाएगा इन टू। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि d by d x of sine x क्या होता है, कॉस एक्स। सबसे पहले साइन का होगा यहाँ पे, तो हो जाएगा कॉस एक्स के जगह पे ये पूरा है, तो क्या है x, two x into d by d x of two x, okay. देखिए साइन टू एक्स है ना, साइन टू एक्स के डेरिवेटिव्स क्या हो जाएगा, cos two x into d by d x of two x, okay. आगे देखिए, क्योंकि एक बार में एक ही फंक्शन हम जानते हैं कि d by d x of sine x होता है कॉस एक्स, एक्स के जगह यहाँ पे है टू एक्स है, तो ये हो जाएगा कॉस टू एक्स इंटू, अब d by d x of किसका होगा, टू एक्स का, तो ये हो जाएगा d y by d x equal to one upon three, ये हो जाएगा sine two x to the power minus two upon three into ये हो जाएगा कॉस टू एक्स इंटू। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए कि ये कांस्टेंट है और ये वेरिएबल है, दोनों प्रोडक्ट में है, तो कांस्टेंट क्या होगा, बाहर आ जाएगा into d by d x of x. आगे देखिए तो ये हो जाएगा d y by d x equal to one upon three, ये हो जाएगा sine two x to the power minus two upon three into ये हो जाएगा cos two x into two into d by d x of x कितना होता है, वन होता है। ओके, ये हो जाएगा d y by d x equal to one upon three sine two x to the power minus two upon three into ये हो जाएगा two cos two x. Okay, आगे देखिए ये हो जाएगा d y by d x equal to, दोस्तों देखिए यहाँ पे ये टू ये अपॉन में थ्री है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए टू कॉस टू एक्स, देखिए टू कॉस टू एक्स को वन से मल्टीप्लाई करें two x, two cos two x हो गया, अपॉन में ये थ्री। दोस्तों देखिए यहाँ पे पावर क्या है, निगेटिव है, ये पावर क्या है निगेटिव, इसको नीचे शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों को sine two x to the power कितना हो जाएगा, टू अपॉन थ्री हो जाएगा। इस निगेटिव पावर को नीचे शिफ्ट किए हैं तो फाइनली हो जाएगा ये two upon three cos two x upon में साइन टू एक्स का पावर टू अपॉन थ्री, बीच में इंटू का साइन है। तो यही दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो गया। तो ये दोस्तों जो टेन ए एक्सरसाइज है ये क्या है, बेसिक है। अभी जैसे आप लोग यहाँ बताए हैं पार्ट बाय पार्ट करके इसको डिफ्रेंशिएट कैसे किया जाता है सिंगल सिंगल करके, तो जब आगे हम लोग पढ़ेंगे तो क्वेश्चन क्या होगा, लेंदी होते जाएगा, तो उसमें आप लोगों को डायरेक्ट Differentiation आना चाहिए। इसीलिए दोस्तों ये एक्सरसाइज को, एक्सरसाइज टेन ए को आप लोग अच्छा से कीजिएगा। ओके, कहीं डाउट होगा तो कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हम लोग को ये दिया है कि root under one plus cot x दिया गया। ओके, और दोस्तों देखिए इसको हम लोग कैसे डेरिवेटिव निकालेंगे, तो सबसे पहले इसमें हम लोग क्या करेंगे, लेट कर लेंगे, लेट ये y equal to root under one plus cot x. Okay, अब यहाँ पे इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, लेकिन differentiating both side with respect to x we get क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा हम लोग को d upon d x of this equal to d upon d x of root under one plus cot x. Okay, आगे देखिए दोस्तों, हम जानते हैं कि d by d x of root under x equal to one upon two root under x होता है। ओके, तो देखिए इसमें हम लोग चेन रूल अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले किसका होगा, रूट का होगा। तो रूट के अंदर में जो कुछ भी रहेगा उसको समझिए कि ये एक्स है। ओके, ये हो जाएगा d y by d x equal to ये रूट एक्स क्या हुआ, one upon two root under x, तो one upon two root under x, x के जगह कितना है one plus cot x into, अब किसका होगा ये d by d x of root के अंदर वाले का, यानी कि वन प्लस कॉट एक्स का। ओके, आगे देखिए ये हो जाएगा d y by d x equal to ये वन अपॉन में two root under one plus cot x into, अब यहाँ पे देखिए दो टर्म है, ये हो जाएगा d by d x of पहले होगा one plus d by d x of cot x. Okay, तो जानते हैं कि d by d x of one क्या है, कांस्टेंट है, तो इसका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, इसका होता है कॉट एक्स का होता है माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। देखिए नेक्स्ट पेज में क्या इसका रिजल्ट आता है। देखिए इससे आगे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, पिछला पेज में इतना रिजल्ट आया था, तो हो जाएगा d y by d x equal to one upon में two root under one plus cot x into ये हो जाएगा जीरो प्लस, क्योंकि ये कांस्टेंट है तो इसका जीरो हो जाएगा, और d by d x of cot x होता है minus cosec square x. Okay, तो देखिए ये फाइनली हो जाएगा हम लोगों को d y by d x equal to, देखिए यहाँ पे हो जाएगा माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा minus cosec square x upon में two root under one plus cot x. तो यही दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो गया। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, एक ही बात है, minus one upon two into में कॉसेक स्क्वायर एक्स अपॉन में root under one plus cot x. Okay, एक ही बात हुआ, क्योंकि देखिए इसको हम लोग जैसे ये यहाँ नहीं कुछ है तो ये वन है तो वन अपॉन टू, पीछे माइनस साइन है तो minus one upon two into और ये कॉसेक स्क्वायर एक्स अपॉन में root under one plus cot x. तो ये या तो ये लिखिए या ये लिखिए, एक ही बात है दोस्तों। तो I hope दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसका हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन।
देखिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन हम लोग ये दिया गया है cosec cube one upon x square दिया गया है। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस क्यूब को हम लोग क्या करेंगे, बाहर करेंगे। इसको हम लोग क्या ऐसे लिख सकते हैं, कॉसेक ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर का पावर कितना है, थ्री लिख सकते हैं। इसको हम लोग इतना लिख सकते हैं, क्या है, पावर है यहाँ पे, तो पावर को हम लोग क्या किया, बाहर कर दिए। इससे क्या बेनिफिट होगा, ये पूरा समझिए कि ये एक्स है तो x to the power n का डेरिवेटिव इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे let y equal to cosec ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर का पावर थ्री। ओके, अब यहाँ पर लिखेंगे हम लोग differentiating, differentiating both side with respect to x we get, क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा d upon d x of, d upon d x of ये y इक्वल टू हो जाएगा d upon d x of ये हो जाएगा कॉसेक ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर का पावर थ्री। ओके, आगे देखिए ये हो जाएगा d y by d x equal to, देखिए पूरा क्या है, एक्स है, एक्स टू दी पावर कोई नंबर है तो ये एक्स का पावर एन हो गया। ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, d by d x of x to the power n क्या होता है, n x raise to the power n minus one. तो एन है यहाँ पे थ्री, एक्स के जगह पे है cosec one upon x square to the power n minus one into d by d x. अब क्या होगा, जिस पे पावर था यानी कि कॉसेक ये one upon x square. Okay, आगे देखिए, अब देखिए इससे आगे इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा d y by d x equal to three, ये हो जाएगा हम लोग cosec one upon x square, ये कितना हो जाएगा थ्री माइनस वन हो जाएगा टू इंटू। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे d by d x of cosec one upon x square, इसको हम लोग कैसे डेरिवेटिव करेंगे, देखिए कॉसेक के बाद ये समझिए कि ये एक्स है, तो हम जानते हैं कि d b d by d x of cos x कितना होता है, minus cosec x into cot x. याद रखिएगा कि d by d x of, d by d x of cosec x equal to होता है माइनस कॉसेक एक्स इंटू में कॉट एक्स। ओके, तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कॉसेक का करेंगे, ये हो जाएगा माइनस कॉसेक एक्स के जगह कितना है one upon x square into cot x, x के जगह कितना है वन अपॉन एक्स स्क्वायर। अभी किसका डेरिवेटिव हुआ है, कॉसेक का हुआ है। फिर समझिए कि d by d x of cosec x यदि रहता तो क्या होता है, minus cosec x into cot x, तो माइनस कॉसेक एक्स के जगह पे है one upon x square into cot one upon x square. Okay, into अब किसका होगा, d by d x of one upon x square का। ओके, क्योंकि हम जानते हैं चैनल से एक बार में एक ही फंक्शन का डेरिवेटिव निकालना है। Okay, one function at a time, ये इसका डेरिवेटिव। अब इसको समझिए यहाँ पे इसको डेरिवेटिव निकालेंगे तो फाइनल इसका आंसर आ जाएगा। ये हो जाएगा d y by d x equal to three ये cosec one upon x square का पावर टू इंटू ये हो जाएगा minus cosec one upon x square into cot one upon x square into. अब दोस्तों देखिए इसका डेरिवेटिव हम लोग कैसे निकालेंगे, फ्रैक्शन में है तो हम लोग क्वेश्चन रूल से इसको सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों क्लास इलेवेंथ में आप लोग पढ़े होंगे कि d by d x of u upon v में यदि रहेगा, सबसे पहले क्या होता है भी का स्क्वायर, फिर v into d by d x of u minus u into d by d x of v. इसको हम क्या बोलते हैं, क्वेश्चन रूल बोलते हैं। यदि आप लोग दोस्तों नहीं पढ़े हो तो क्लास इलेवेंथ का डिफ्रेंशिएशन के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें जाके दोस्तों आप लोग उसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छा से आप लोगों को समझ में आएगा। यहाँ पे यू क्या होता है न्यूमरेटर और भी क्या होता है डिनोमिनेटर होता है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए ये क्या है, यू क्या है वन है और भी क्या है एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे स्पेस नहीं, इसीलिए हम लोग यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। ये सारा लाइन एक ही में है, यानी कि भी स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, फिर है यहाँ पे क्या भी यानी कि x square into d by d x of u यानी कि one minus u into d by d x of v यानी कि एक्स स्क्वायर, यानी कि ये हो जाएगा आपका भी यानी कि एक्स स्क्वायर। ओके, अब आगे इसको सॉल्व कीजिए। देखिए तो ये हम लोगों को हो जाएगा d y by d x equal to three, ये हो जाएगा हम लोगों को कॉसेक ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर का पावर टू इंटू ये हो जाएगा minus cosec one upon x square into cot ये one upon x square into. दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या होगा, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। ये हो जाएगा हम लोगों को एक्स स्क्वायर इंटू जीरो। देखिए यहाँ पे ये x square into d by d x of x का वैल्यू कितना, d by d x of one का वैल्यू कितना होगा जीरो, क्योंकि ये कांस्टेंट है। ये हो जाएगा minus one into x square का डेरिवेटिव याद रखिएगा कि टू एक्स होता है। वैसे नहीं भी यदि याद रहेगा तो आप लोग खुद से भी कर सकते हैं, क्योंकि x to the power n का n x raise to the power n minus n, two x का पावर कितना टू माइनस वन, तो टू एक्स का पावर वन यानी कि टू एक्स हो जाएगा। वैसे भी आप लोग कर सकते हैं। और यहाँ पे हो जाएगा हम लोगों को एक्स का पावर टू टू जाए फोर। ओके, आगे देखिए तो देखिए ये रिजल्ट तो हम लोग क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो ही हो जाएगा। तो देखिए ये फाइनली हो जाएगा हम लोग को d y by d x equal to three, ये हो जाएगा हम लोग cosec one upon x square का पावर टू इंटू ये हो जाएगा माइनस कॉसेक ये one upon x square into cot one upon x square into ये हो जाएगा माइनस टू एक्स अपॉन में x to the power four. एक यहाँ से कैंसिल होगा तो यहाँ पे कितना बचेगा एक्स का पावर थ्री बचेगा। ओके, अब यहाँ पे दोस्तों देखिए आगे तो ये हो जाएगा हम लोगों को d y by d x देखिए ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। यहाँ पे इसको अरेंज कर देते हैं, देखिए ये थ्री और इंटू यहाँ पे टू, ये माइनस और ये माइनस को मल्टीप्लाई करें तो प्लस हो जाएगा। तो सिक्स अपॉन में देखिए नीचे में क्या बचा, यहाँ पे एक्स क्यूब, ओके। फिर यहाँ पे इंटू डाल दीजिए, यहाँ पे देखिए कॉसेक ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर का पावर टू, ओके, इंटू ये हो जाएगा हम लोग कॉसेक ये one upon x square into cot one upon x square, okay. आगे देखिए तो दोस्तों देखिए इसको हम लोग क्या करेंगे, इस दोनों को हम लोग क्या करेंगे, कंबाइन कर देंगे। तो पावर कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं cosec square one upon x square into cosec one upon x square, तो ये हो जाएगा cosec cube one upon x square. और नीचे में क्या देखिए यहाँ पे क्या है, six upon x cube as it रहेगा। देखिए नेक्स्ट पेज में से क्या रिजल्ट आता है। देखिए तो पिछला पेज में रिजल्ट ये आया था, तो ये हो जाएगा d y by d x equal to six upon में एक्स क्यूब, ये स्क्वायर को अंदर शिफ्ट कीजिए तो ये हो जाएगा हम लोगों को cosec square one upon x cube, sorry square cosec square one upon x square into ये हो जाएगा cot one upon x square into cot, sorry sorry दोस्तों यहाँ पे देखिए ये कॉसेक है, ये वाला cosec one upon x square into cot one upon x square, okay. अब देखिए दोनों क्या प्रोडक्ट में है, तो कॉसेक स्क्वायर और यहाँ पे कॉसेक है, तो क्या हो जाएगा कॉसेक क्यूब, क्योंकि थीटा तो यहाँ पे सेम है, तो ये हो जाएगा हम लोगों को d y by d x equal to six upon में x cube into cosec cube ये वन अपॉन में x square into cot one upon में एक्स स्क्वायर। तो यही दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो गया। आई होप दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू हम लोग ये दिया गया है root under sine x cube दिया गया है, तो इसको भी हम लोग आराम से कर लेंगे। यहाँ पर लिखेंगे लेट ये y equal to root under sine x cube, okay. अब यहाँ पर लिखेंगे differentiating both side with respect to x we get, देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा d upon d x of this equal to ये हो जाएगा d upon d x of this, यानी कि root under sine x cube, okay. आगे देखिए ये हो जाएगा हम लोग को d y by d x equal to, दोस्तों देखिए यहाँ पे रूट में है, इसको समझिए कि एक्स है, तो ये d by d x of ये रूट एक्स हो गया। इसका रिजल्ट क्या होता है, वन अपॉन में टू रूट अंडर, क्या बताए थे कभी भी आपको रूट में कोई फंक्शन मिलेगा तो सबसे पहले one upon two root under उस फंक्शन को कॉपी कर दीजिए, यानी कि साइन एक्स क्यूब इंटू अब किसका होगा डेरिवेटिव साइन एक्स क्यूब का, तो हो जाएगा d by d x of sine x cube. फिर समझिए d by d x of root sine x cube है, तो d by d x of इसको हम लोग क्या किए एक्स मान लिए, तो d by d x of root x कितना होता है one upon two root under x होता है, तो ये one upon two root under x के जगह पर sine x cube into d by d x of sine x cube. आगे देखिए ये d by d x equal to ये वन अपॉन में two root under sine x cube into अब सबसे पहले किसका होगा साइन का होगा, तो हम लोग जानते हैं कि d by d x of sine ये पूरा समझिए कि एक्स है, तो साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स, तो कॉस एक्स के जगह पे है यहाँ पे एक्स क्यूब इंटू अब किसका होगा d by d x of x cube का, पहले साइन का हुआ है तो कॉस और एक्स के जगह पे था एक्स क्यूब इंटू अब d by d x of x cube. आगे देखिए ये हो जाएगा d y by d x equal to one upon में two root under sine x cube into ये हो जाएगा कॉस एक्स क्यूब इंटू अब देखिए एक्स का पावर एन है, d by d x of x to the power यहाँ पर क्या है नंबर है, तो x to the power n क्या होता है एन यानी कि three x rate to the power n minus one यानी थ्री माइनस वन। हम लोग ध्यान भी रख सकते हैं कि एक्स क्यूब का डेरिवेटिव कितना होता है थ्री एक्स स्क्वायर होता है। ये d y by d x equal to one upon में two root under sine x cube into ये cos x cube into three x square. Okay, आगे देखिए इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि ये d y by d x equal to देखिए थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में टू, देखिए थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में टू इंटू ये कॉस एक्स क्यूब अपॉन में root under sine x cube, बस इसको अरेंज कर दिए। फिर समझिए यहाँ पे ये थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में टू ये आ गया इंटू में कॉस एक्स क्यूब अपॉन में साइन एक्स क्यूब, ठीक है। इसको हम क्या है जस्ट अरेंज कर दिए हैं। तो ये दोस्तों इसका आंसर हो गया। आई होप दोस्तों ये सारा क्वेश्चन आप लोग समझ में आ गया। कहीं भी डाउट हो तो कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे पढ़ाने का तरीका दोस्तों आप लोगों को पसंद आए तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।